कॉंग्रिस के पूरवध्यक्ष राहुल गांदी केरल के वाइनाड से सांसद हैं, वो वाइनाड दौरे पर हैं राहुल गांदी ने इस महीने दूसरी बार अपने सांसदिये शेत्र वाइनाड में रहत शिविरों का दौरा किया इस शेत्र में बारिश और भूसकलन के कारण बड़े स्तर पर तभाई हुई है इस दौरान लोगों से मिलने के लिए उनकी गाड़ी रुकी लोग उनसे हाथ मिलाने लगे तब ही एक यूवक आया और उनको किस करके चला गया सोशल मीडिया पर ये वीडियो काफी वाइरल हो रहा है राहुल गांदी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा मैं अगले कुछ दिनों के लिए अपने सांसदिये निर्वाचन शेत्र वाइनार्ड में हूँ यहां बार राहत शिविरों का दौरा करूंगा और इलाके में चल रहें पुनर्वास कारेयों का जायजा लूँगा ज्यादातर काम पूरे हो गए हैं मगर कुछ और काम किये जाने की अभी भी जरूरत है वाइनार्ड से सांसद राहुल गांदी बार प्रभावित इलाकों का दौरा करेंगे और संभावना है कि 30 अगस्त को दिल्ली लोट जाएंगे बता दें कि राहुल गांदी के साथ ऐसा पहली बार नहीं हुआ है इसी साल फरवरी में जब राहुल गांदी गुच्राद दौरे पर थे तो एक बुजर्ग महिला राहुल गांदी को माला पहनाने के लिए मंच पर गई उन्होंने पहले राहुल गांदी को गाल पर किस किया और फिर माला पहनाई थी इसी किसाद 2014 में जब चुनाफ का प्रचार करने के लिए रहुल गांदी असम के जोरहाट में पहुंचे थे तो एक महिला ने उनके गाल पर किस कर लिया था ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुआ था आज की इस वीडियो में बस इतना ही मैंनमंच शर्मा पंजाब के स्री दिली अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले